दोस्तों, आज हम बनाएँगे काबुली चने की chaat, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही माउथ वाटरिंग रेसिपी है। सबसे बड़ी बात ये है, ये झटपट से बन के तैयार हो जाती है। अगर आपके पास पहले से ही चने उबले हुए रखे हैं तो। ये जो रेसिपी है दोस्तों, ये एक street food है और ये street food बहुत ही फेमस street food है। ये कहाँ का street food है आप लोग को अगर पता है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो आइए दोस्तों, इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करेंगे। काबुली चने की chaat बनाने के लिए दोस्तों हमें चाहिए होंगे उबले हुए चने। इनको मैंने रात भर भिगो दिया था। सुबह उठ के दो सीटी लगा के हमने इनको उबाल लिया है। ध्यान रखना है चनों को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। अब एक मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम यहाँ पे चना मसाला ले लेते हैं दोस्तों, आधा चम्मच हम यहाँ पे अमचूर पाउडर। तो चना मसाला हमें कम लग रहा है दोस्तों, तो आधा चम्मच हम चना मसाला इसमें और भी ऐड करेंगे। और अब इसमें हम अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे एक चम्मच के लगभग, और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। काला और सफ़ेद नमक दोनों नमक ऐड कर लेके इसको मिक्स करके रख देंगे। ये मसाला तैयार हो गया। तो दोस्तों अब हमें चाहिए होगा दही, जिसको मैंने एकदम स्मूथ कर लिया है। एक चम्मच दही हम लेंगे और इसको हम चने के ऊपर डालेंगे इस तरीके से। तो हम यहाँ पे दो चम्मच दही डाल लेते हैं दोस्तों। जितने भी चने हैं आप उसी के अनुसार दही यहाँ पे डाल सकते हैं। अब इसमें हम मसाला डाल देंगे जो हमने अभी तैयार करके रखा था। तो डेढ़ चम्मच के लगभग हम यहाँ पे मसाला डालेंगे। हरी मिर्च ऐड कर देंगे और बारीक कटे और उबले हुए आलू हम यहाँ पे ऐड करेंगे। और अब इसमें हम पापड़ी ऐड करेंगे दोस्तों। तो हाथ से क्रश करके हम पापड़ी को भी इसमें ऐड कर देते हैं यहाँ पे। और अब इसमें हम बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे दोस्तों। अगर आपके पास पापड़ी नहीं है दोस्तों तो यहाँ पे बेसन वाली जो पतली वाली भुजिया आती है उसको भी ऐड कर सकते हैं इसमें। तो अब इसमें हम इमली का पल्प ऐड करेंगे। इसको आप ज़रूर ऐड कीजिएगा दोस्तों, एकदम डिफरेंट स्वाद आता है इसमें। अच्छी तरीके से इसको हमें मिक्स कर लेना है दोस्तों इस तरीके से। तो दोस्तों इस chaat को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए हम इसमें हरे धनिए की चटनी भी डालेंगे, जिसको मैंने पहले से ही तैयार कर रखा है। इसमें मैंने हरा धनिया, लहसुन और नींबू डाल के पीस लिया था दोस्तों। दोस्तों ये कहाँ की फेमस street food है ये भी हम आपको बताने वाले हैं। तो अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा इसके ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल देंगे। अब इसको कैसे सर्व करना है ये भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम इनको सर्व करेंगे। हम यहाँ पे दो छोटे छोटे दोने ले रहे हैं दोस्तों, उसमें हम इनको सर्व करेंगे। ऊपर से जो हमने हरे धनिए की चटनी, दही और मसाला पापड़ी ऊपर से और भी डालेंगे, तब इसको हम सर्व करेंगे। तो दोस्तों ये रेसिपी जो है ये कराची की बहुत ही फेमस street food है, काबुली चने की chaat. मैं इस रेसिपी को अक्सर बनाती रहती हूँ, आप भी ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा। Thank you.